C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-6, Tribhuj aur uske Gun. पृष्ठ 131। Prashnawali 6.2। 1। निम्न आकृतियों में अज्ञात बाह्य कोण x का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ छह अलग-अलग त्रिभुज दिए गए हैं और सभी में दो कोणों के माप दिए गए हैं। आपको कोण x का मान ज्ञात करना है। 1. Antah kon 50 डिग्री और 70 डिग्री है, बाह्य कोण x है। 2. Antah kon 65 डिग्री और 45 डिग्री है, बाह्य कोण x है। 3. Antah kon 30 डिग्री और 40 डिग्री है, बाह्य कोण x है। 4. Antah kon 60 डिग्री और 60 डिग्री है, बाह्य कोण x है। 5. Antah kon 50 डिग्री और 50 डिग्री है, बाह्य कोण x है। 6. Antah kon 30 डिग्री और 60 डिग्री है, बाह्य कोण x है। 2. निम्न आकृतियों में अज्ञात Antah kon x का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ छह अलग-अलग त्रिभुज दिए गए हैं जिनमें दो कोणों के माप स्पष्ट हैं। आपको कोण x का मान ज्ञात करना है। 1. Antah kon 50 डिग्री और x है, बाह्य कोण 115 डिग्री है। 2. Antah kon 70 डिग्री और x है, बाह्य कोण 100 डिग्री है। 3. Antah kon 90 डिग्री और x है, बाह्य कोण 125 डिग्री है। 4. Antah kon 60 डिग्री और x है, बाह्य कोण 120 डिग्री है। 5. Antah kon 30 डिग्री और x है, बाह्य कोण 80 डिग्री है। 6. Antah kon 35 डिग्री और x है, बाह्य कोण 75 डिग्री है। 6.5 त्रिभुज के Antah कोणों का योग गुण। त्रिभुज के तीनों कोणों का आपस में संबंध दर्शाने वाला एक अद्भुत गुण है। इस गुण को आप निम्नलिखित चार क्रियाकलापों द्वारा देख व समझ पाएंगे।
एक एक त्रिभुज खींचिए। इसके तीनों कोणों को काटकर अलग-अलग कीजिए। इन्हें अब इस प्रकार व्यवस्थित करके रखिए जैसा कि आकृति छह दशमलव एक तीन एक व दो में दिखाया गया है। आकृति छह दशमलव एक तीन। यहाँ दो आकृतियाँ दी गई हैं। एक एक त्रिभुज दिया है जिसके कोण कोण एक, कोण दो और कोण तीन हैं। दो, त्रिभुज के तीनों कोणों को आपस में मिलाया गया है। पृष्ठ 132। ये तीनों कोण मिलकर एक कोण बनाते हैं जिसकी माप 180 डिग्री है। इस प्रकार त्रिभुज के तीनों कोणों की मापों का योग 180 डिग्री होता है। दो, इस तथ्य को आप एक अन्य विधि द्वारा भी देख सकते हैं। किसी त्रिभुज ABC के तीन प्रतिरूप बनाइए। आकृति छह दशमलव एक चार। आकृति छह दशमलव एक चार। यहाँ त्रिभुज ABC के प्रतिरूप दिए गए हैं। इन तीनों को आकृति छह दशमलव एक पाँच की भांति मिलाकर ठीक से रखिए। कोण एक जमा कोण दो जमा कोण तीन के बारे में आप क्या अवलोकन करते हैं? क्या आप यहाँ बाह्य कोण से संबंधित गुण भी देख पाते हैं? आकृति छह दशमलव एक पाँच। यहाँ तीनों त्रिभुजों को मिलाकर दर्शाया गया है। तीन, कागज के एक टुकड़े से कोई एक त्रिभुज, जैसे त्रिभुज ABC, आकृति छह दशमलव एक छह काटिए। इस त्रिभुज को मोड़कर शीर्ष ए से गुजरता हुआ Shirshlamb AM निर्धारित कीजिए। अब इस त्रिभुज के तीनों कोनों को इस प्रकार मोड़िए जिससे तीनों शीर्ष ए, बी तथा सी बिंदु एम पर मिलें। आकृति छह दशमलव एक छह। एक, त्रिभुज ABC, दो, त्रिभुज ABC और उसका Shirshlamb AM, तीन, त्रिभुज ABC और बिंदु एम पर बने कोण जो कि कोण ए, कोण बी और कोण सी के माप हैं। आप देखते हैं कि त्रिभुज के तीनों कोण मिलकर एक सरल कोण बनाते हैं। यह क्रियाकलाप पुनः दर्शाता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों की मापों का योग 180 डिग्री होता है।
चार, अपनी अभ्यास पुस्तिका में कोई तीन त्रिभुज, मानो त्रिभुज ABC, Tribhuj PQR तथा त्रिभुज XYZ खींचिए। इन सभी त्रिभुजों के प्रत्येक कोण की माप एक कोण मापक द्वारा माप कर ज्ञात कीजिए। इन मापों को तालिका रूप में इस प्रकार लिखिए। त्रिभुज का नाम, कोणों की माप, तीनों कोणों की मापों का योग। त्रिभुज ABC, M कोण A बराबर डैश, M कोण B बराबर डैश, M कोण C बराबर डैश, M कोण A जमा M कोण B जमा M कोण C बराबर डैश। त्रिभुज PQR, M कोण P बराबर डैश, M कोण Q बराबर डैश, M कोण R बराबर डैश, M कोण P जमा M कोण Q जमा M कोण R बराबर डैश। त्रिभुज XYZ, M कोण X बराबर डैश, M कोण Y बराबर डैश, M कोण Z बराबर डैश, M कोण X जमा M कोण Y जमा M कोण Z बराबर डैश। पृष्ठ 133। मापने में हुई संभावित त्रुटियों को ध्यान में रखते हुए आप पाएंगे कि अंतिम स्तंभ में तीनों कोणों का योग 180 डिग्री या लगभग 180 डिग्री ही है। पूर्णतया शुद्ध माप संभव होने पर हम यही पाएंगे कि त्रिभुज के तीनों कोणों की मापों का योग 180 डिग्री होता है। अब आप अपने इस निर्णय को तर्कपूर्ण कथनों द्वारा चरणबद्ध रूप में प्रस्तुत कर सकते हैं। कथन: त्रिभुज के तीनों कोणों की मापों का योग 180 डिग्री होता है। इस तथ्य को स्थापित करने के लिए हम त्रिभुज के बाह्य कोण के गुण का उपयोग करते हैं। दिया है त्रिभुज ABC के तीन कोण, कोण 1, कोण 2 तथा कोण 3 हैं। आकृति 6.17। कोण 4 एक बाह्य कोण है जो भुजा BC को D तक बढ़ाने पर बनता है।
आकृति छह दशमलव एक सात। Tribhuj ABC दिया गया है जिसमें Antah kon कोण A बराबर कोण एक, कोण B बराबर कोण दो, कोण C बराबर कोण तीन है और बाह्य कोण कोण ACD बराबर कोण चार है। उपपत्ति। कोण एक जमा कोण दो बराबर कोण चार, बाह्य कोण का गुण। कोण एक जमा कोण दो जमा कोण तीन बराबर कोण चार जमा कोण तीन, दोनों पक्षों में कोण तीन योग करने पर। परंतु कोण चार तथा कोण तीन एक रैखिक युग्म बनाते हैं, अतः इनका योग 180 डिग्री है, अर्थात कोण एक जमा कोण दो जमा कोण तीन बराबर 180 डिग्री। आइए अब देखें कि त्रिभुज के कोणों के इस गुण को विभिन्न समस्याएं हल करने में हम कैसे उपयोग कर सकते हैं। उदाहरण दो। दी गई आकृति छह दशमलव एक आठ में कोण P की माप ज्ञात कीजिए। आकृति छह दशमलव एक आठ, यहाँ त्रिभुज PQR दिया है जिसमें कोण Q बराबर सैंतालीस डिग्री और कोण R बराबर बावन डिग्री है। हल। त्रिभुज के कोणों का योग गुण से m कोण P जमा सैंतालीस डिग्री जमा बावन डिग्री बराबर 180 डिग्री, अतः m कोण P बराबर 180 डिग्री घटा सैंतालीस डिग्री घटा बावन डिग्री बराबर 180 डिग्री घटा निन्यानवे डिग्री बराबर इक्यासी डिग्री। Prashnawali 6.3। एक। निम्नांकित आकृतियों में अज्ञात x का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ छह अलग-अलग त्रिभुजों की आकृतियां दी गई हैं और सभी आकृतियों में x का मान ज्ञात करना है, जबकि कुछ अन्य कोणों के माप दिए गए हैं। एक। त्रिभुज ABC, कोण A बराबर x, कोण B बराबर 50 डिग्री और कोण C बराबर 60 डिग्री। दो। त्रिभुज PQR, कोण P बराबर 90 डिग्री, कोण Q बराबर 30 डिग्री और कोण R बराबर x। तीन। त्रिभुज XYZ, कोण X बराबर 30 डिग्री, कोण Y बराबर 110 डिग्री और कोण Z बराबर x।
चार, Tribhuj जिसमें दो कोण x हैं और एक कोण 50 डिग्री है। पाँच, Tribhuj जिसमें तीनों कोण x हैं। छह, Tribhuj जिसमें एक कोण 90 डिग्री है, एक कोण x है और एक कोण 2x है। पृष्ठ एक सौ चौंतीस। दो, निम्नांकित आकृतियों में अज्ञात x और y का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ छह अलग-अलग त्रिभुजों की आकृतियाँ दी गई हैं। सभी में एक या दो कोणों का माप दिया गया है और कोण x तथा कोण y का माप ज्ञात करना है। एक, Antah kon x, y और 50 डिग्री है, बाह्य कोण 120 डिग्री है। दो, Antah kon x, y और 50 डिग्री है, बाह्य कोण 80 डिग्री है। तीन, Antah kon 50 डिग्री, 60 डिग्री और y है, बाह्य कोण x है। चार, Antah kon x, y और 30 डिग्री है, बाह्य कोण 60 डिग्री है। पाँच, Antah kon x, x और y है, बाह्य कोण 90 डिग्री है। छह, Antah kon y है और तीन बाह्य कोण दिए गए हैं जिनका माप x है। प्रयास कीजिए। एक, एक Tribhuj के दो कोण 30 डिग्री तथा 80 डिग्री हैं। इस Tribhuj का तीसरा कोण ज्ञात कीजिए। दो, किसी Tribhuj का एक कोण 80 डिग्री है तथा शेष दोनों कोण बराबर हैं। बराबर कोणों में प्रत्येक की माप ज्ञात कीजिए। तीन, किसी Tribhuj के तीनों कोणों में एक अनुपात दो अनुपात एक का अनुपात है। Tribhuj के तीनों कोण ज्ञात कीजिए। Tribhuj का दोनों प्रकार से वर्गीकरण भी कीजिए। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, क्या कोई ऐसा Tribhuj संभव है जिसके दो कोण समकोण हों? दो, क्या कोई ऐसा Tribhuj संभव है जिसमें दो कोण अधिक कोण हों? तीन, क्या कोई ऐसा Tribhuj संभव है जिसमें दो कोण न्यून कोण हों? चार, क्या कोई ऐसा Tribhuj संभव है जिसमें तीनों कोण 60 डिग्री से अधिक हों? पाँच, क्या कोई ऐसा Tribhuj संभव है जिसमें तीनों कोण 60 डिग्री के हों? छह, क्या कोई ऐसा Tribhuj संभव है जिसमें तीनों कोण 60 डिग्री से कम के हों?
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।